नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रोशन, 1441 Recipes में आपका स्वागत है। आज हम ना तो khandvi बना रहे हैं, ना तो बेसन से ढोकला बना रहे हैं। आज हम sev बना रहे हैं, वो भी बिना फ्राई किए हुए, और बच्चों के लिए नूडल्स भी बन जाएगा। वैसे ही हम khatti sev बनाने जा रहे हैं। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। यहाँ पर सबसे पहले बाउल में हम एक कप जितना दही लेंगे। दही को अच्छी तरह से फेंट के लिया है। अच्छे से वापस थोड़ा फेंट लेंगे ताकि थोड़ी बहुत गुट्ठियाँ बची हो दही में वो भी निकल जाए। हमें यहाँ पर छाछ बनानी है। अब हमें पानी ऐड करना है। पानी हम दही वाले कप से ही उतना ही पानी लेंगे। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस तरह से दही को पानी के साथ अच्छे से चला लेना है और छाछ बनाना है। अगर आपके पास खट्टी छाछ अवेलेबल हो तो आप वो भी ले सकते हो, दो कप जितनी। अब हमें इसमें मसाले ऐड करना है। एक चम्मच सूखी लाल मिर्च और आधा चम्मच हल्दी पाउडर ऐड कर लेंगे और अच्छे से मिला लेंगे। अब हमें टेस्ट के हिसाब से नमक ऐड करना है। अच्छे से मिला लेंगे। अच्छे से मिक्स हो गया है। अब हमें बेसन लेना है। बेसन का नाप हमें एक कप दही लिया है तो उसी के नाप से एक कप जितना बेसन लेना है। तो फ्रेंड्स, हमें यहाँ पर पानी, दही और बेसन की क्वांटिटी सेम रखनी है और छान के बेसन लेना है। तो छाननी रख के बेसन ऐड कर लेंगे और अच्छे से छान लेंगे ताकि बेसन में जो गुट्ठी है वो ब्रेक हो जाए। इस तरह से हाथों से छान लेंगे और गुट्ठियाँ को ब्रेक कर लेंगे और बेसन ऐड कर लेंगे। अच्छे से मिला लेंगे। हमें इसको एक ही डायरेक्शन में मिलाना है ताकि इसमें गुट्ठियाँ ना बने। तो हम इस तरह से चलाते जाएंगे। आप चाहो तो मिक्सर में भी ब्लेंड कर सकते हो। अच्छे से मिक्स कर लेना है। बेसन अच्छे से मिक्स हो गया है, आप देख सकते हो अच्छे से घुल गया है और परफेक्ट रेडी हुआ है। अब हम पैन लेंगे। पैन में हमें तेल लेना है और तेल को इस तरह से फैलाना है एक चम्मच जितना और गरम कर लेंगे। तेल गरम हो चुका है। गैस की फ्लेम हम स्लो रखेंगे। उसमें हम सारा गुल ऐड कर लेंगे बेसन का। बेसन को हमें पकाना है, गाढ़ा करना है, तो अच्छे से मिला लेंगे और 10 से 15 मिनट तक हम मीडियम गैस पे पकाते जाएंगे। इस तरह से कंटिन्यू चलाते जाना है ताकि बेसन पक के चिपक ना जाए और गुट्ठी ना बने।
इसलिए कंटिन्यू चलाते जाना है और गुट्ठियाँ ना बने उसका हमें ध्यान रखना है, चलाते जाएंगे। आप देख सकते हो दो से तीन मिनट में ही हमारा बेसन गाढ़ा हो चुका है, लेकिन अभी हमारा बेसन पका नहीं है, तो हमें वापस दो से तीन मिनट तक पका लेंगे। पैन को बेसन इजीली छोड़ने लगा है तो हम इस तरह से चलाते जाएंगे। हमारा बेसन कुक हो चुका है, कलर भी आ गया है। अब हमें गैस की फ्लेम स्लो करनी है और स्लो फ्लेम पे हमें इसको कवर करके इसकी भाप से दो से तीन मिनट कुक होने देना है। अब हमें दूसरी तरफ कॉटन कपड़ा लेना है, तो ये कपड़ा लिया है, हमें यहाँ पर कॉटन कपड़ा ही लेना है sev को बनाने के लिए। तो हम कपड़े को भिगो देंगे, कपड़े को गीला करना है। हमने कॉटन कपड़े को गीला कर लिया है, इसको प्लेटफॉर्म पे, प्लेटफॉर्म पे अच्छे से फैला लिया है। तो यहाँ पर हम संचा लेंगे जिससे हमें sev बनानी है और उसको हमें तेल से गार्निश कर लेना है। इस तरह से अच्छे से गार्निश कर लेंगे। और नीचे की साइड जो प्लेट है वो भी आप देख सकते हो, उसका हॉल की साइज़ छोटे वाला लिया है, अच्छे से गार्निश कर लेंगे। दूसरी तरफ हमारा गुल भी रेडी हो चुका है। आप उसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हो किस तरह से बनी है। और गोल हमारा गर्म होना ही चाहिए और गरम गोल ही इसमें ऐड कर लेंगे, जितना आए उतना ऐड कर लेंगे। हम जो sev बनाने वाले हैं वो sev बिना फ्राई किए बनानी है। अब हमें कॉटन कपड़े में sev को मशीन से गिराना है। इस तरह से कंटिन्यू लेस की तरह गिराना है हमें। अच्छे से सारा गुल से sev बना लेंगे। आप गुल की कंसिस्टेंसी देख रहे होंगे कितनी आसानी से sev बन रही है। जैसे khandvi का गुल होता है वही तरीके से गुल भी रहेगा। अभी कॉटन कपड़े पे ले लिया है, हमारा जो कपड़ा है वो गीला है और sev को हमें ठंडा होने तक रखना है। अभी गर्म है तो अभी ठंडे होने देंगे। हमारी khatti sev ठंडी हो चुकी है, इस तरह से चेक कर लेंगे। और जहाँ पर लंबा पार्ट है वहाँ पे हम कट लगा लेंगे, छोटी-छोटी कर लेंगे। कट लगाने के बाद तीन से चार मिनट सेट होने के लिए रहने देंगे।
तीन से चार मिनट हो चुकी है तो हम इस तरह से देख लेंगे। आप देख रहे हो कॉटन कपड़े से sev आसानी से निकल रही है। इस तरह से निकले तो समझ लेना कि आपकी sev का नाप परफेक्ट था। अब हमें sev को बाउल में निकाल लेना है। अब हमें कढ़ाई लेनी है, एक चम्मच तेल लेंगे। हमें sev पे khandvi की तरह तड़का लगाना है। आप चाहो तो बिना तड़के भी खा सकते हो। एक चम्मच सरसों के दाने ऐड करेंगे, उसको अच्छे से चटकने देंगे। सरसों के दाने अच्छे से चटक गए हैं। अब हम गैस की फ्लेम बंद कर लेंगे और एक चम्मच जीरा ऐड करेंगे, उसको भी अच्छे से चटकने देंगे। हमारा तड़का रेडी हो चुका है। अब हम इस पे ग्रीन लीव्स ऐड कर लेंगे और sev के ऊपर तड़का लगा लेंगे। आप देख सकते हो हमारी जो sev है वो बहुत ही अच्छे से बनकर रेडी हुई है। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस तरह से ही इसको मिक्स करना है, चम्मच नहीं लगाना है। sev हमारी सॉफ्ट है तो टूट सकती है। अब हमें ऊपर से हरा धनिया ऐड करना है। फ्रेंड्स, हमारी खट्टी सेव बनकर रेडी हो चुकी है। बहुत ही जल्द बनकर रेडी हुई है और बिना फ्राई किए बनकर रेडी हुई है। तो बच्चों को नूडल्स की जगह आप ये नूडल्स जैसी sev बनाकर खिला सकते हो। सबको पसंद आएगा। आपको भी पसंद आई होगी हमारी रेसिपी तो ज़रूर लाइक और शेयर करें।